सब ये सोस्तेंस की हिरो होता है जो जीतता है हिरो फो होता है जाहरता है कलाइन और टाइगर की उलाद है ये हलो और वेल्कम टू बॉलिग्राइड उस्टूडियोज दोस्तों एक्टर्स पहले कुछ भी कह देते हैं लेकिन जैसे जैसे फिल्म की रिलीज डेट करीब आती है जैसे जैसे बाइकोट का जो ये मुहीन जो चल रहा है वो उन पर हावी होता है वैसे वैसे इन एक्टर्स की सुर्ताल सब कुछ बदलने लगता है पहले करीना कपूर खान को आप देख लिजे उनकी स्टेट्मेंट क्या थी और बाद में क्या हुआ आमिर खान के स्टेट्मेंट की बात कर ले तो उनके भी सुर्बदले अभी कुछ दूने पहले विजे देवर कॉंडा के फिल्म लाइगर के बाइकोट की मांग सोशल मेडिया पर बड़ी जोरो से उठी आलगी बाद में इस पर एक्टर ने चुपी तोड़ी थी और उन्होंने कहा था कि उन्हें बाइकोट से डर्ड नहीं लगता उन्होंने कहा था कि क्या इस बाइकोट के डर्ड से क्या अपनी फिल्में रिलीस करना छोड़ते विजय देवर कुंडा के इस बयान के बाद उनको सोशल मेडिया पर काफी ट्रोल भी किया गया लेकिन अब जब फिल्म रिलीज होने के लिए बहुत करीब आ गई ये लगबग 48 गंटे रह गए हैं तो अब उनके भी सुर्टाल पूरी तरह से बदल गए उन्होंने का कि करन जोहर, चारमेम कौर, पूरी जगनात और फिल्म की टीम के बाकी लोगों के साथ कोरोनमामारी के बीच फिल्म को पूरा करने के लिए तीन साल तक कड़ी मैनत की तीन साल पहले साल 2019 में हमने इस फिल्म की शुरुआत की उससे में पर ये बाइकॉट बॉलिवूड नहीं था ये सब लॉकडाउन में शुरुर हुआ और हम उस समय तक शूटिंग शेडूल में आ चुके थे उस समय हमें लगा कि हमारी फिल्म को पूरे भारत में ले जाने के लिए करन जोहर सर से बैतर कोई विकल्प नहीं है कोई आपशन नहीं है हमने उसे फिल्म को हिंदी में रिलीज करने को कहा तो वो बहुत एक्साइटीड हो गए और हमें नौट से काफी अच्छा रिस्पॉंस भी मिला अक्टर सिर्फ यही नहीं रुकई उन्होंने सबसे पहले बात की स्ट्वगल के बार में वो बताना चाह रहे थे कि वो सेल्फ मेड अक्टर है और यहां तक पहुचने के लिए काफी स्ट्वगल किया है उन्होंने कहा रिस्पेक्ट के लिए लड़ना पड़ा काम के लिए लड़ना पड़ा हर पिक्चर एक लड़ाई था जो मेरा पहला पिक्चर था उसे प्रोड्यूसर तक नहीं मिल रहे थे हम सभी ने फ्री में आक्टिंग किया पिक्चर बनाने के लिए फिल लोगों को प्यार मिला एक एक्टर की तरह वेल लेकिन सोचने वाली बात यह है कि इन सब बातों का अभी स्टेम क्या फाइदा और अभी यह सब क्यू कह रहे हैं विजय देवर कोंडा हो सकते है कि प्रोड्यूसर ने काओ कि आप ज्यादा पंगा मत लो नहीं तो लेने के देने पढ़ जाएंगे और इसलिए लग रहा है कि उनके सुरफ बदल चुके हैं वेल इसके बाद का दिसिजन आप लोगों पर है कि आप लोगों को क्या करना है या अभी भी करन जोहर को बाइकॉट करना है क्योंकि उन्होंने फिल्म बनाई है उन्होंने ऐसे बहुत से बयान बाजी किये हैं जिसकी वजह से लोगों का दिल दुखा है आपको क्या करना है यह सब कुछ जब आप डिसाइड करिये वेल आज की वीडियो के लिए बस इतना ही थाइंक यू सो मच देखते रहें बॉली ग्राडू स्टूडियोज